नमस्कार, मैं दीपाली, आप सभी का स्वागत दीपाली एस्ट्रो में करती हूँ। देखते हैं आज का दिन यानी कि 23 फरवरी 2024 कैसा जाने वाला है। तो चलिए शुरुआत करते हैं मेष राशि वालों के साथ। मेष राशि वालों, अगर आज के दिन की मैं बात करूं तो आज का दिन पॉजिटिविटी को एम्ब्रेस करने का है। अपने मन को शांत रखिए, आगे बढ़ते चलिए। आपको जो आप अपने जीवन में निर्धारित करके लक्ष्य चल रहे हैं, आज के दिन से उसकी शुरुआत होते हुए आपको समझना चाहिए किस तरह की स्ट्रैटेजी आप बनाएंगे, किस तरह का आप आत्म अवलोकन करेंगे, कैसे आप सेल्फ एनालिसिस करेंगे, क्या आपकी स्ट्रैटेजी, क्या प्लान ऑफ एक एक्शन प्लान आप लेकर चलेंगे, वो आज के दिन आप सॉर्ट आउट कर सकते हैं। पारिवारिक स्थिरता बनी रहेगी। परिवार के किसी वृद्धतम सदस्य की तरफ से आपको कोई ना कोई बहुमूल्य सजेशन या राय मिल सकता है जो आपकी सिचुएशन को और ज़्यादा पॉजिटिव करके जा सकता है। बात करते हैं वृषभ राशि वालों के लिए। वृषभ राशि वालों, आज के दिन की मैं बात करूं तो जैसे चीज़ें चल रही हैं, जिस ढर्रे पे चल रही हैं, जिस सिचुएशंस को लेकर आप आगे बढ़ रहे हैं, जिस तरह से आप पॉजिटिविटी एम्ब्रेस करने की कोशिश कर रहे हैं, वो बिल्कुल ठीक है। आज के दिन आपको सामान्यता परिस्थिति देखने का एक मौका मिलेगा, कुछ खास उतार चढ़ाव चीज़ों में देखने को नहीं मिलेगा। पारिवारिक स्थिरता बनी रहेगी, जो कि इन अगर मैं देखूं इन टोटलिटी आपकी मेंटल पीस भी बनी रहेगी। और कार्यक्षेत्र में भी आपकी कार्यशैली थोड़ी सी, यानी कि कार्य करने की जो आपकी क्षमता है या आपका कोई प्रोसीजर है, जिस तरह से तरीके से आप करते हैं, वो भी आज के दिन आप कुछ नयापन उसमें ला पाएंगे। आपके लिए ओवरऑल पॉजिटिविटी कार्यक्षेत्र की स्थिरता को लेकर भी आज के दिन मानी जा सकती है। बात करते हैं मिथुन राशि वालों के लिए। आपके लिए पारिवारिक स्थिरता बनी रहेगी, परिवार के साथ समय बिता पाएंगे। लंबे समय से अगर आप कुछ हॉलिडे प्लान करने की कोशिश कर रहे थे और नहीं कर पा रहे थे तो अब वो परिस्थिति आपके लिए साकार होती हुई नजर आएगी। पारिवारिक स्तर पे आज मैं देखूं तो आप काफ़ी ज़्यादा अपने आप को रेजुमिनेट कर पाएंगे, थोड़ा सा रेस्टफुल सिचुएशन में भी जाएंगे, जो आगे को आगे के लिए आपको तैयार करेगा कि कैसे गोइंग फॉरवर्ड आप आगे के दिन या महीने या साल बिताना चाहते हैं। कुछ नए फाइनेंशियल डिसीजन भी आज के दिन आप ले सकते हैं जो कलेक्टिवली परिवार के लिए कोई ना कोई पॉजिटिविटी लेकर आ सकते हैं, जैसे नए घर में प्रवेश करना या प्रॉपर्टी को फाइनल करना। बात करते हैं कर्क राशि वालों के लिए। कर्क राशि वालों, आपके लिए परिस्थितियां सामान्य रहेंगी, लेकिन सेकंड हाफ के दौरान आपको अपने स्वास्थ्य के प्रति थोड़ा सा संवेदनशील होना पड़ेगा। अगर आप किसी व्यक्ति विशेष की वजह से या किसी इवेंट की वजह से, किसी सिचुएशन की वजह से ओवर थिंकिंग को एम्ब्रेस करके चल रहे हैं तो आज के दिन ज़रूरी है कि आप उसे let go करें। अपने थॉट प्रोसेस को आपको थोड़ा सा विचार करना चाहिए, सोचना चाहिए कि कहाँ पर आपकी गलतियाँ हो रही हैं, उसको आइडेंटिफाई करिए और आगे बढ़िए, जीवन में आगे की तरफ अग्रसर होइए। जो परिस्थिति आपके कंट्रोल में नहीं है उसे let go करिए और आगे बढ़िए, तभी आप अपने लिए जो वंडरफुल अपॉर्चुनिटीज सामने से आ रही हैं उनको आप ले पाएंगे।
बात करते हैं सिंह राशि वालों के लिए। सिंह राशि वालों, आपके लिए आज का दिन टायरिंग टैक्सिंग हो सकता है। मानसिक तौर पे आप थोड़े से चिड़चिड़े भी हो सकते हैं। साथ ही साथ कुछ इन्वेस्टमेंट प्लान पे भी आज के दिन आप सोच विचार कर सकते हैं। ऑप्शंस को आज के दिन आप एक्सप्लोर कर सकते हैं, लेकिन डील का फाइनलाइजेशन जल्दबाजी में ना करें। सूझबूझ का परिचय दें। सारे लीगल डॉक्यूमेंट्स अगर आप कुछ साइन करना चाह रहे हैं, लीगल एस्पेक्ट्स उसमें हैं, तो सारे लीगल डॉक्यूमेंट्स को एक बार, दो बार, तीन बार रिव्यू कर लें, अच्छे से पढ़ लें, तब आप उस डील में एंटर होएं। कहने का मतलब ये है कि जल्दबाजी अगर आप करेंगे किसी भी डील में, यहाँ पर आपके लिए थोड़ी सी नेगेटिविटी इन्वॉल्व है, तो सोच समझकर आगे बढ़ने की ज़रूरत है। जो लोग शेयर मार्केट में निवेश करते हैं वहाँ पर भी आज के दिन थोड़ा सा कॉशियस होकर चलने की ज़रूरत है। बात करते हैं कन्या राशि वालों के लिए। कन्या राशि वालों, आपके लिए सामान्यतः परिस्थिति रहेगी, खास उतार चढ़ाव देखने को नहीं मिलेगा। आप प्रोफेशनली जैसे चल रहा है वो एब्सोल्युटली फाइन है, वैसे ही चलता रहेगा। छोटी मोटी बहस किसी व्यक्ति विशेष से हो सकती है, परिवार का सदस्य हो सकता है वो व्यक्ति, लेकिन उसमें आपको अन्यथा ना लेते हुए शब्दों का चयन सूझ और सूझबूझ का परिचय देते हुए उस कॉन्फ्लिक्टिंग सिनेरियो को आप आज के दिन सॉर्ट आउट कर सकते हैं। ओवरऑल अगर मैं आपकी सिचुएशन देखूं तो at the end of the day आपके लिए कोई वंडरफुल अपॉर्चुनिटी या बेहतरीन परिस्थिति आगे आने वाले फ्यूचर के रूप में कोई सूचना आपको मिल सकती है या संकेत आपको मिल सकता है। बात करते हैं तुला राशि वालों के लिए। तुला राशि वालों, आज के दिन आपको अपने स्वास्थ्य के प्रति सचेत रहने की ज़रूरत है। अगर आपको लग रहा है कि किसी एस्पेक्ट पे, आपके स्वास्थ्य के एस्पेक्ट पे अगर आपसे कोई भी चीज़ छूट रही है तो आज के दिन आपको उस पर काम करने की ज़रूरत है। अपने ऊपर पूरा ध्यान दीजिए, अपने ऊपर काम करिए। अगर आपको लगता है कि आपको डॉक्टरी निरीक्षण या परीक्षण की ज़रूरत है तो अपने लिए वक्त निकालिए और इस चीज़ को कर डालिए। साथ ही साथ आज के दिन जो लोग नौकरी चेंज करने के इच्छुक हैं, नई नौकरी को पाना चाहते हैं या विचार करना चाहते हैं कि कैसे गोइंग फॉरवर्ड उनका करियर प्लान या करियर मैप हो सकता है, तो आज का दिन महत्वपूर्ण माना जा सकता है। स्वास्थ्य के प्रति संवेदनशील रहिए और आगे की तरफ फोकस करके करियर पॉसिबिलिटीज़ को आप एक्सप्लोर कर सकते हैं। बात करते हैं वृश्चिक राशि वालों के लिए। आपके लिए अनुकूलता बनी रहेगी, मन आपका शांत रहेगा, विचारधाराएं आपकी प्रबल रहेंगी, कॉन्फिडेंस लेवल में इजाफा होते हुए देखेंगे। पराक्रम में वृद्धि होने के साथ साथ उच्च अधिकारियों से आज के दिन आपको सपोर्ट मिलेगा। बिजनेस अगर आप करते हैं, निजी व्यवसाय और एक्सपेंशन के बारे में सोच रहे हैं, तो आज के दिन आपको वंडरफुल अपॉर्चुनिटीज मिल भी सकती हैं। उनको अगर आप एक्सप्लोर करेंगे तो आगे की तरफ आप अपने आप को अग्रसर होता हुआ देखेंगे। पारिवारिक सपोर्ट भी आज के दिन आपको भरपूर मिलेगा। बात करते हैं धनु राशि वालों के लिए। ओवर ऑक्यूपाइड रहेंगे आज के दिन धनु राशि वालों आप। आपका ब्रेन, आपका माइंड, आपका मन बहुत सारी चीज़ों को एक साथ लेकर चलेगा, इसलिए जाहिर सी बात है गलतियां भी ज़्यादा होंगी, तो सूझबूझ का परिचय दीजिए। आज के दिन सोच समझकर फाइनेंशियल निर्णय लेने की कोशिश करिए। इन्वेस्टमेंट अगर कुछ करना चाहते हैं सोच के समझ के करें, अधीर होने की ज़रूरत नहीं है। रिलेशनशिप एस्पेक्ट में मैं देखूं तो पॉजिटिविटी को आपको बरकरार रखना है। लंबे समय से चल रहा कोई पारिवारिक तनाव अब साझा होता हुआ नजर आएगा, उसमें कुछ ना कुछ रास्ता मिलेगा। और अगर रिलेशनशिप का कोई एस्पेक्ट चल रहा है तो वो भी आपके लिए नवीनतम परिस्थिति या एनर्जी लेकर सामने आ सकता है। ज़रूरत है जीवन में चल रही परेशानी को दूसरे आयाम या पर्सपेक्टिव से देखने की। उसका समाधान आप ही के सामने है, लेकिन आपने शायद वो दूसरे ऑप्शन को एक्सप्लोर नहीं किया है, इसलिए आप नहीं देख पा रहे हैं। बात करते हैं मकर राशि वालों के लिए। मकर राशि वालों आज के दिन नया काम करने की सोच सकते हैं। कार्य क्षेत्र में आपके लिए मल्टीपल इनकम रिसोर्सेज का एक रास्ता खुलता हुआ नजर आएगा। अपने परिवार के किसी सदस्य के लिए या उसके साथ आप कुछ नया करने की सोच सकते हैं। निजी व्यवसाय है तो उसमें भी आपके लिए मल्टीपल ऑप्शंस खुल सकते हैं। सूझबूझ का परिचय दीजिए। आज के दिन अपने लिए कुछ नया एक रोड पाथ आप निर्माण कर सकते हैं, बना सकते हैं। अपने करियर को या बिजनेस को फ्लरिश करने के लिए जो बिजनेस एक्यूमन आपको चाहिए या जो भी आपके लिए स्किल सेट आपको चाहिए, ज़रूरी है वो आज आपके पास है, पर किस तरह से किस स्किल सेट को कहाँ पर लगाना है और टाइम मैनेजमेंट कैसे करना है, वो आज के दिन आपको सूझबूझ का परिचय देने की वहाँ पर ज़रूरत है। पारिवारिक स्थिरता बनी रहेगी तो वहाँ पर कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। बात करते हैं कुंभ राशि वालों के लिए। कुंभ राशि वालों, जैसे परिस्थिति आपके लिए जीवन में चल रही है बिल्कुल काबिल तारीफ है, कुछ नया करने की ज़रूरत नहीं है। जिस एलिमेंट के साथ, जिस पॉजिटिविटी के साथ आप आगे चल रहे हैं वैसे ही चलते चलिए। अपने लिए और अच्छी परिस्थिति आप बना सकते हैं। पॉजिटिविटी को बना अपने मन में रखते हुए अपने दृढ़ निश्चय के साथ आज के दिन आप कुछ नया क्रिएट कर सकते हैं। परिवार के साथ समय भी बिता सकते हैं। परिवार के साथ बिताया गया समय आपको और पॉजिटिव बनाकर जाएगा। साथ ही साथ आज के दिन स्पिरिचुअलिटी में भी आपका कुछ रुझान हो सकता है। मेडिटेशन, रिलैक्सेशन, कुछ इस तरह की आप स्पिरिचुअल टेक्निक्स को भी अपना सकते हैं जो गोइंग फॉरवर्ड आपको अगले तीन महीने, छः महीने या साल भर के लिए प्रिपेयर करके जा सकता है। बात करते हैं मीन राशि वालों के लिए। मीन राशि वालों, आज के दिन की मैं सिचुएशन देखूं, things are absolutely fine at your end, कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, जो आपके निजी जीवन में अगर कोई कॉन्फ्लिक्टिंग सिनेरियो चल रहा है, मिसकम्युनिकेशन किसी चीज़ को लेकर हुआ है, जहां पर आप उस चीज़ को या तो उस संदर्भ में समझ नहीं पाए हैं या समझा नहीं पाए हैं, आज का दिन आपको भरपूर एक टाइम देगा या एक अपॉर्चुनिटी देगा जहाँ पर आप अपने डिफरेंसेस को असाइड रख कर आप अपने कम्युनिकेशन को साझा कर सकते हैं उस व्यक्ति विशेष के साथ। शब्दों का चयन आज के दिन थोड़ा सा सोच समझ के करने की ज़रूरत है और आवेश में ना आते हुए, जल्दबाजी ना करते हुए सोच के समझ के रिलेशनशिप्स को आज के दिन हैंडल या एड्रेस करने की ज़रूरत है। कार्यक्षेत्र में आज के दिन कम्युनिकेशन को इंटैक्ट रखिए। सेकेंड हाफ के दौरान आपको थोड़ा सा वर्क प्रेशर महसूस हो सकता है, लेकिन आप इसको इफेक्टिवली डेलीगेट करेंगे तो आपकी सिचुएशंस पॉजिटिव रहेंगी। साथ ही साथ अगर आप अपने परिवार के साथ थोड़ा सा ब्रेक चाह रहे हैं तो अब आप वो समय आ गया जो वो प्लान कर सकते हैं। इसी के साथ मुझे आज्ञा दीजिए, मैं कल फिर हाजिर होंगी। नमस्कार।